Hello everyone, welcome back to my channel. मुझे एक स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट की थी कि मैं बिज़नेस मैनेजमेंट के कुछ टॉपिक्स जो कि इम्पॉर्टेंट है उसके ऊपर वीडियो बनाऊं। तो बिज़नेस मैनेजमेंट या फिर ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर की बात करें तो इसमें सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स रहते हैं थ्योरीज़ के, चाहे आप मोटिवेशन की थ्योरीज़ की बात करो चाहे Leadership की बात करो, ठीक है। तो मैं आज आपके साथ डिस्कस करूंगी Leadership की थ्योरीज, राइट। सो सबसे पहले हमारे पास जो है ये कुछ थ्योरीज हैं जो कि मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। फर्स्ट हम पिक कर लेते हैं great man theory. Great man theory क्या कहती है? Leaders are born not made. इस थ्योरी के अकॉर्डिंगली जो Leadership क्वालिटी है वो एक पर्सन में बाय बर्थ आती है। So by born not made. किसी भी तरीके से हम किसी को लीडर बना नहीं सकते, ये क्वालिटी तो बाय बर्थ ही आती है। This approach emphasize that a person is born with or without the necessary trait of leadership. तो एक लीडर बनने के लिए, लीडर कौन होता है? जो कि फॉलोअर्स को चलाता है, ठीक है। एक लीडर है, आगे आगे चल रहा है और बहुत सारे लोग उसके पीछे पीछे चलेंगे, उसको फॉलो करेंगे, राइट। तो एक मैनेजर के बीच में भी Leadership की क्वालिटी होनी चाहिए। पर ग्रेट मैन थ्योरी ये कहती है कि ये क्वालिटी किसी लीडर में बाय बर्थ आती है, इसको हम एक्वायर नहीं कर सकते, ठीक है। अब इस थ्योरी में आप एग्जाम्पल ले सकते हैं गांधी जी का, ठीक है। तो जो गांधी जी हैं उनमें ये जो क्वालिटी थी वो बाय बर्थ थी। आप देखिए उनकी पर्सनैलिटी काफ़ी क्रिज्मेटिक पर्सनैलिटी थी, right. Great man approach actually emphasize on charismatic leadership, charisma, charm, मतलब एक बंदे को देखो और देखते ही पता लग जाए कि हाँ इसमें कुछ क्वालिटी है, इसको हम फॉलो कर सकते हैं, right. No matter what group such a natural leader finds himself in, he will always be recognized for what he is. ये फ़र्क नहीं पड़ता कि चाहे वो पर्सन किसी लोअर क्लास से आ रहा है, मिडिल क्लास फैमिली से आ रहा है, बट वो हमेशा ही आप उसको ना अब बाकी की भीड़ से उसको अलग पहचानोगे, ठीक है।
तो ये सारी सोच जो है ये Great Man Theory के अंदर आती है। According to this theory the leadership leadership call for certain quality. कुछ क्वालिटीज़ कैसी होती है, जैसे कि commanding personality, charm, courage, intelligence, ये एग्रेसिवनेस, ये कुछ क्वालिटीज़ हैं जिसके थ्रू हम कह सकते हैं कि ये पर्सन जो है ये लीडर बन सकता है। मतलब कि लीडर मतलब वो पॉलिटिकल लीडर की हम बात नहीं कर रहे, Leadership का मतलब है कि आप में वो क्वालिटीज़ हैं कि आप कुछ लोगों को चला सकते हो, उनको उनसे काम निकलवा सकते हो, राइट। मैनेजर का काम ही क्या है? लोगों से काम निकलवाना। लेकिन वो फोर्सफुली अगर काम निकलवाएगा तो काम की इतनी ज़्यादा आउटपुट नहीं रहेगी। आउटपुट तभी आ सकती है, एफिशिएंसी तभी आ सकती है जब लोग अपनी मर्जी से काम करें, ठीक है। तो Leadership एक ऐसी क्वालिटी है मैनेजर की जिसके थ्रू वो काम निकलवा सकता है, राइट। अब पहली थ्योरी मैंने आपको कवर कर ली। इस वीडियो में ना मैं हर एक थ्योरी में छोटा छोटा आपको बताऊंगी ताकि आपको मेन उसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। Great Man Theory होगी। नेक्स्ट है ट्रेट थ्योरी। ट्रेट थ्योरी का मतलब क्या है कि कुछ क्वालिटीज़ होती हैं, अगर किसी पर्सन में वो क्वालिटीज़ हैं तो हम मानेंगे कि हाँ वो पर्सन लीडर बनने के लायक है। Trait theories of leadership, these theory consider personality, social, physical और intellectual trait to differentiate leader from the non leaders. तो कुछ ऐसी क्वालिटीज़ होती हैं जो कि एक पर्सन को अलग बनाती हैं बाकी दूसरों से, ठीक है। तो लोगों को दो कैटेगरीज में डिवाइड कर दिया, एक तो होंगे हमारे लीडर, दूसरी तरफ हमारे पास होंगे नॉन लीडर, राइट। तो जो लीडर्स हैं उनकी क्या क्वालिटीज़ है? एम्बिशन होता है कुछ अचीव करने की, उनमें ये एक उनमें होता है कि कुछ अचीव करना है, ठीक है। एनर्जी होगी, डिज़ायर टू लीड, ऑनेस्टी के साथ सेल्फ कॉन्फिडेंस होगा, इंटेलिजेंट होंगे, जॉब रेलिवेंट नॉलेज, जो भी वो काम कर रहे हैं उनसे रिलेटेड उनको अच्छी नॉलेज होगी, तो इसी वजह से वो बाकी लोगों से काम निकलवा सकते हैं, ठीक है, उनको चला सकते हैं। अब ये जो ट्रेट थ्योरी है, ये थ्योरी क्या कहती है? ये पहली बात Great Man Theory के ऊपर ही बेस है, but it it is more systematic in its analysis of the leader. Like the great man theory, वो उसमें हम कहते हैं कि ये जो सारी क्वालिटीज़ हैं ना ये बाय बर्थ ही होती हैं, बट ट्रेट थ्योरी में कहते हैं कि अगर तो ये क्वालिटीज़ हैं तो आप लीडर बन सकती हो, ठीक है।
अब एबिलिटीज़ क्या क्या है, सुपरवाइजिंग एबिलिटी, इंटेलिजेंट होने चाहिए, इनिशिएटिव, इनिशिएटिव का मतलब है कि कोई भी काम आया आपने ये नहीं कहना कि मैं नहीं करूँगा, नहीं, वो इनिशिएटिव लेते हैं कि नहीं सबसे पहले हम ही करेंगे। कुछ पर्सनल ट्रेट रहते हैं जैसे कि सेल्फ एश्योरेंस, डिसीजिवनेस, मतलब डिसीजन लेने की उनमें एक पावर होती है कि हाँ मैं ये फैसला ले सकता हूँ, ठीक है। ये मैच्योरिटी, वर्किंग क्लास, कुछ ऐसी क्वालिटीज़ जो हैं आप कह लीजिए अच्छी अच्छी क्वालिटी जिसके थ्रू वो दूसरे को लीड कर सकता है। मोटिवेटर्स, कौन सी चीज़ें हैं जो कि उनको मोटिवेट करती हैं। तो अगर एक पर्सन में ना Leadership की क्वालिटी है तो इस थ्योरी के accordingly job security, high financial reward, power, self actualization, need for occupational achievement, ये कुछ ऐसी क्वालिटीज़ हैं जिसके थ्रू हम लीडर्स को मोटिवेट कर सकते हैं। अब और वही सारे रिपीट किए गए हैं। इंटेलिजेंट, फिजिकल फीचर भी होता है, इनर अंदर से ही उनके मोटिवेशन आता है कि हाँ हमने काम करना है, ठीक है। मैच्योर होते हैं, विजन उनकी अच्छी होती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, ओपन माइंडेड है होते हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंट होते हैं, ठीक है। दूसरों के साथ रिलेशन अच्छा होता है, फेयरली काम करते हैं, बायसनेस नहीं करते, ठीक है, जो सही है वही वो काम करते हैं। तो नटशेल सारी अच्छी अच्छी क्वालिटीज़ हैं। अच्छा, आगे है traits and skills differentiating leader from non leader. तो क्या ये क्वालिटीज़ दोबारा से वही क्वालिटीज़ जो हैं इसमें लिखी गई है, इसको एक बार रीड कर लेना, आपको बड़ी आसानी से समझ आ जाएगा, ठीक है। स्किल क्या होनी चाहिए, क्लेवर होना चाहिए, कॉन्सेप्चुअल, कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होनी चाहिए, जो भी वो काम कर रहा है उसकी क्लैरिटी होनी चाहिए। क्रिएटिव, क्रिएटिव का मतलब है उसको पता हो कि ये काम कैसे नए तरीके से करना है, तो उसमें इनोवेशन की क्वालिटी भी होनी चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ क्वालिटीज़ हैं जो कि एक पर्सन को लीडर बनाती हैं, बाकियों से अलग करवाती हैं, राइट। तो हमने अभी दो थ्योरीज कर ली, राइट। ग्रेट मैन वो कहता है कि क्वालिटी बाय बर्थ आएगी, इसको सिखाया नहीं जा सकता। ट्रेट थ्योरी कहती है कि हमने दो कैटेगरीज में लोग डिवाइड कर दिए, एक तो लीडर हैं, दूसरे नॉन लीडर हैं। लीडर जो होते हैं उनमें कुछ क्वालिटीज़ रहती हैं, ये आपने क्वालिटीज़ जो है ना ये सारी आपने कवर करनी है। अगर मैं अगली थ्योरी भी करवाऊंगी तो ये काफ़ी बड़ी वीडियो बन जाएगी, तो अगली थ्योरी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करवाती हूँ। Thank you everyone, take care.